जय श्री कृष्ण, स्वागत है आपका SHANU KITCHEN MASTER में। आज हम बनाएँगे गाजर की एक बहुत अच्छी रेसिपी बनाएँगे। इसके अंदर ना तो हमने मावा डाला है और ना ही हमने इसके अंदर चाशनी डाली है और ना ही हमने इसको मिक्सर में पीसा है और ये झटपट बन जाती है और काफ़ी स्वादिष्ट लगती है ये वाली मिठाई। इसके लिए लिए मैंने एक किलो गाजर, काफ़ी मार्केट में अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी गाजर आ रही है लाल लाल, इस तरह की आप गाजर लें। ये मैंने एक किलो गाजर ली है, इस तरह की आप एक किलो गाजर ले लें। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करते रहिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस तरह से हम गाजर को कद्दूकस कर लेते हैं। आप चाहें तो इसको मिक्सर में भी पीस सकते हैं, कद्दूकस ना करें तो। मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है सारी गाजर को। इस तरह से हम सारी गाजर को कद्दूकस कर लेंगे। गाजर हमारी कद्दूकस करके होके तैयार हो चुकी है। मैंने एक कप सूजी ली है। आप चाहे तो कटोरी का या किसी का भी एक नाप कर लें, उस नाप से आप सूजी ले लें। मैंने एक कप सूजी ली है, चाय का कप होता है, उस नाप से ये मैंने सूजी ली है और इसको हम अच्छी तरह से सेक लेते हैं। आपके पास जैसे बारीक हो या मोटे दाने वाली हो, कोई सी भी सूजी चलेगी। इसको हम ड्राइनेस होने तक अच्छी तरह से इसको सेक लेते हैं, गोल्डन ब्राउन होने तक। देखिए सूजी हमारी सिक कर अच्छी तरह से तैयार हो चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। कढ़ाई के अंदर हमने जो गाजर किसी थी वो सारी गाजर हम इस कढ़ाई के अंदर डाल देते हैं और अच्छी तरह से हम इसकी सिकाई कर लेते हैं। मैंने इसके अंदर अभी घी नहीं डाला है, आप चाहें तो घी डालकर इसकी सिकाई कर सकते हैं। मैं घी इसके अंदर बाद में डालूँगी। आपको धीमे धीमे आंच पर इसकी सिकाई कर लेनी है और इसको आपको छोड़ना नहीं है, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगी। इसको हमको जब तक सेकना है जब तक इसका गाजर का सारा पानी अच्छी तरह से ख़त्म हो जाए। देखिए गाजर हमारी पककर तैयार हो चुकी है और काफ़ी अच्छा रंग आया है गाजर का। इस तरह से गाजर हमारी पककर तैयार हो चुकी है। अब हमने इसके अंदर ये एक गिलास दूध डाला है। आप कोई सा भी एक नाप ले लें। एक किलो गाजर के अंदर हमने ये एक गिलास दूध डाला है इसके अंदर। अब गाजर को हम दूध के अंदर अच्छी तरह से पका लेते हैं। देखिए सारा दूध हमारा अच्छी तरह से जल चुका है। अब हम इसके अंदर शक्कर डाल देते हैं। ये करीबन मैंने इसके अंदर डेढ़ कप शक्कर डाली है। जिस नाप से हमने सूजी ली थी उसी नाप से मैंने ये डेढ़ कप शक्कर डाली है और अच्छी तरह से हम इसको इसके अंदर हिला लेते हैं शक्कर को। गाजर के अंदर दूध भी हमारा अच्छी तरह से ख़त्म हो चुका है। शक्कर पानी छोड़ती है तो हमको इसके अंदर अभी और एक दस मिनट तक इसको पकाना पड़ेगा। मैंने ये मलाई डाली थी, ये मेरे पास फ्रेश मलाई पड़ी थी। सर्दियों का मौसम है, मलाई ख़राब होती नहीं है।
आप चाहें तो इसके अंदर मिल्क पाउडर या मावा भी डाल सकते हैं। मलाई से काफ़ी अच्छा स्वाद आता है इसके अंदर, बिल्कुल मावे जैसा काम करती है ये। अच्छी तरह से हम इसको हिला लेते हैं और हमने जो सूजी सेकी थी एक कप, वो सूजी हम इसके अंदर डालकर अच्छी तरह से इसको हिलाते जाएँगे। जब तक हिलाएँगे, जब तक ये अच्छी तरह से सख्त ना हो जाए और इसका एक डो ना बन जाए। देखिए अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब इसके अंदर हम एक चम्मच घी डाल देते हैं और अच्छी तरह से इसको हम हिला लेते हैं। आपके पास जो जो भी ड्राई फ्रूट्स हो वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। मेरे पास ये थोड़ी सी किशमिश थी, खोपरा और कुछ बादाम और कुछ बीज डाले हैं मैंने इसके अंदर। अच्छी तरह से हम इसको हिला लेते हैं इन सब चीज़ों को। मैंने एक प्लेट ली है, इसके अंदर मैंने घी लगा दिया है और इसके अंदर हम सारा डो निकाल कर इस तरह से फैला देते हैं और इसकी हम एक थप्पी दे देते हैं ताकि अच्छी तरह से जम जाए। और ठंडी होने के बाद में हम इसके पीस कर लेते हैं। अगर आपको जल्दी हो तो आप इसको फ्रिज के अंदर रख दें और थोड़ी सख्त हो जाएगी, उसके बाद में इसके कट लगाएं आप। इसमें गरम गरम में आप कट ना लगाएं। इस तरह से हम इसके कट लगा के इसके पीस कर लेते हैं। छोटे बड़े जैसे आपको चाहिए वैसे आप इसके पीस कर लें। इस तरह से हम सारे पीस काट लेते हैं और ये काफ़ी अच्छी लगती है बर्फ़ी। आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, एकदम मार्केट जैसा स्वाद आएगा इसके अंदर। आप भूल जाएंगे कि ये गाजर की बर्फ़ी है। देखिए इस तरह से हम इसको सजा लेते हैं। हमारी गाजर की बर्फ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो एक बार आप ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए। गाजर की बर्फ़ी हमारी तैयार है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करते रहिएगा ताकि हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री।